AustraliaStudyVisa ख़त्म। जी हाँ, AustraliaStudyVisa ख़त्म होता नज़र आ रहा है। जनवरी 2025 के लिए नए नियम आ चुके हैं, जिसके तहत अब ऑस्ट्रेलिया जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। पच्चीस एक प्रतिशत के करीब स्टूडेंट वीज़ा रह जाएगा, पचहत्तर प्रतिशत ख़त्म हो जाएगा। ये आंकड़े आज आए हैं। आज ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट से एक लिस्ट निकली है कि कौन-कौन से कॉलेज को कितने कितने बच्चे लाने की अनुमति दी गई है। ऐसे कॉलेज जिनके पास हज़ार हज़ार पंद्रह पंद्रह सौ बच्चों की सीटें थी, ऐसे कॉलेजों को दस बीस पचास बच्चों से ज़्यादा बच्चों को लाने की अनुमति नहीं दी गई। ये एक आखिरी मौका है। इसके बाद कम से कम दो साल के लिए चीज़ें बंद हो रही हैं। ख़त्म हो चुका है ऑस्ट्रेलिया, हमें समझना पड़ेगा। जनवरी इंटेक से कैपिंग जारी है। बहुत कम प्रोवाइडर हैं जो आपको दाखिला दिला पाएंगे। सीटें ही लिमिटेड हैं। आज पार्लियामेंट में मिनिस्टर ने क्लियर इंस्ट्रक्शन दे दी कि हमें भारत से या बाहर मुल्कों से बच्चे लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे पास खुद के पास ही कंट्री में इतने बच्चे हैं, हम अगले साल दोबारा उसी को एडमिशन दे देंगे। नामुमकिन हो जाएगा। तरसेंगे लोग जनवरी में कि यार कोई कॉलेज ऑफर लेटर ही दे दे। अब कोई भी आपको दाखिला नहीं दे पाएगा। ख़त्म मतलब फिनिश। ये मुद्दा उठाया है वहाँ की सरकार ने। ये पार्लियामेंट में बिल पास हो चुका है। मिनिस्टर ने ऑलरेडी इसकी इंस्ट्रक्शन जारी कर दी है कि ऑस्ट्रेलिया हर साल अपने वीज़ा की कैपिंग करेगा। कहीं ना कहीं इस पूरी दुनिया में आज कैपिंग शुरू हुई है। यही हाल दो दिन पहले canada के इमिग्रेशन मिनिस्टर ने किया था। जो बच्चे पढ़ने गए हैं उनको वर्क परमिट के लिए भी फ्रेंच सीखनी पड़ेगी। करे आप फ्रेंच का टेस्ट दे के आओगे तो आपको वर्क परमिट मिलेगा। canada को देखो देखी ऑस्ट्रेलिया ने भी कैपिंग इंट्रोड्यूस कर दी है। हर साल नंबर कम होने की बात हो रही है। आज ऑस्ट्रेलिया भी कम नंबर कर रहा है, canada भी कम नंबर कर रहा है। हर किसी को स्टूडेंट नहीं चाहिए, समझना है आपको। अब दुनिया को अगर काम करने वाले लोग चाहिए तो काम करने वाले वीज़े पे चाहिए। जो लोग स्टूडेंट वीज़ा पे जाके काम करने की सोचते थे उनके लिए अभी मुश्किल हुआ है। जो एजेंट स्टूडेंट नहीं भेज रहे थे, माइग्रेंट भेज रहे थे, उनके लिए दिक्कत आई है।
पिछले दो दशक से लोग ऑस्ट्रेलिया में जा रहे हैं। आज ऑस्ट्रेलिया में स्टडी वीज़ा का इतिहास 20 साल का है। 20 साल में आज तक किसी गवर्नमेंट ने ऐसी चोट नहीं करी जैसी चोट ऑस्ट्रेलियन एजुकेशन मिनिस्टर ने अब करी है। पूरी की पूरी इंडस्ट्री को तबाह करके रख दिया है। मेरे दो चार अच्छे जानकार लोग हैं जिनके पास दस दस हज़ार सीटें हैं। जिस कॉलेज के पास दस हज़ार सीट थी उसको तीन सौ सीट दी गई है। जिस प्रोवाइडर के पास आठ हज़ार सीट थी उसको पाँच सौ सीट दी गई है। जिसके पास पंद्रह सौ सीटें थी उसको पचास सीटें दी गई हैं। जिसके पास दो सौ सीट थी उसको दस सीटें दी गई हैं। अभी दस सीटों से कोई बंदा क्या रोटी खाएगा यार? क्या कोई एजुकेशन डिलीवर कर पाएगा? जिसके पास हज़ार बच्चों के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको आप कह रहे हो दस बच्चे ले आओ। ये कहीं ना कहीं शिक्षा संस्थानों को मसलने का काम शुरू हुआ है। जब आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां बंद करेंगे तो क्रिमिनल पैदा होंगे। इतिहास गवाह है, इतिहास गवाह रहेगा। जब भी किसी ने शिक्षा के साथ खेलने की कोशिश की, कुछ नहीं बना उसका। आज शिक्षा की देन पूरी दुनिया को है। लोग अच्छे कॉलेज, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ने जाते हैं, कुछ सीखने जाते हैं। दुनिया की हर कंट्री, हर कॉलेज, यूनिवर्सिटी ऑलवेज welcome करता है कि मुझे पढ़ने वाले बच्चे चाहिए। ये पहली बार हुआ है इतिहास में जहाँ पर ऑस्ट्रेलियन सरकार चाह रही है कि हम अपने ही कॉलेजेस को बंद करें जो उन्होंने ही खोले हैं। जो बच्चा खुद पैदा करा था कि ये समाज को बेहतर करेगा, आज उसी बच्चे की रोटी काटी गई है। मेरी पाँच दस लोगों से बात होती है जो एजुकेशन प्रोवाइडर हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो मुझे कह रहे हैं यार हमारा इसमें क्या कसूर है, क्या गलत कर दिया हमने। लोग पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल से कॉलेज चला रहे हैं, आज एक कॉलेज को दस सीटें बीस सीटें मिल रही हैं, वो कॉलेज कैसे चलाएगा? ये बंद होगा, कोलैप्स हो जाएगा सिस्टम। सो विनती है सुनने वालों से, आपको तो इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप तो भारत में पढ़ लेंगे। जो लोग ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते थे, ये आखिरी मौका है, it is a last chance. अगर आप जनवरी से पहले फाइल लगा लेंगे तो शायद आप ऑस्ट्रेलिया जा पाएँ, नहीं तो जनवरी से ऑस्ट्रेलिया जाना एक सपना होगा। आज से दस साल बाद आप बातचीत किया करेंगे, यार हाँ दस साल पहले हमारा हमारा चाचा, हमारा ताऊ, हमारा दादा गया था ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए।
ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा आपको आने वाले सालों में। सो अगर समझदार हैं, आपके पीटी में पचास नंबर हैं, बीस पच्चीस लाख रुपए के फंड हैं, आज यार ये लॉटरी डाल लो। जनवरी से पहले अगर अप्लाई कर लेते हैं, हो सकता है वीज़ा मिल जाए आपको, उसके बाद तो अप्लाई नहीं होना। समझदार बनिए। नए कानून क्या कहते हैं? नए कानून कहते हैं उस कंट्री से बंदा लाओ जहां से आके पढ़ता है आदमी। कैपिंग में बहुत अच्छे नंबर मिले हैं कुछ यूनिवर्सिटियों को, कॉलेजों को, आपके लिए नहीं है, ये दुनिया के लिए खुल जाएगा, आपके लिए ताला लग रहा है। हैरिसन का लॉक आता है ना, पुरानी कंपनी है, बड़ा सा ताला पीतल का, वो लगा दिया गया है आपके लिए। अब लिमिटेड बच्चे जाएंगे, उन कंट्रियों से जाएंगे जहां से पढ़ने जाते हैं। चीन एक बहुत बड़ी मार्केट है जहां से जो भी जाता है पढ़ता है चार साल पाँच साल। जापान एक बहुत अच्छी मार्केट है, यूरोप एक बहुत अच्छे लोग हैं, मिडल ईस्ट से शेख साहब जाते हैं पढ़ने के लिए। दुनिया के अमीर लोगों को स्वागत कर रहा है ऑस्ट्रेलिया, जहां से दुनिया सिर्फ पढ़ने जाती है, पढ़ के अपने मुल्क वापस जाती है। जब कैपिंग होगी तो उन लोगों का नंबर पहले आएगा जो पढ़ते हैं। इसलिए समझदार बनिए, सावधान हो जाइए, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा। जितनी जल्दी होता है अप्लाई करिए दिसंबर इंटेक के लिए। हम दो दिन में आपकी ऑफर लेटर देंगे, चार दिन में फाइल जमा हो जाएगी। ऑस्ट्रेलिया ख़त्म हो रहा है जनवरी 2025 से, उसके पहले अप्लाई करिए और अपना ऑस्ट्रेलिया जाने का सपना साकार करिए।